तो मेरा नाम है मनपरी सिंग आप देख रहे हैं अपना फुद का चैनल टेक्निकल जे और चलते हमारी आज की वीडियो के और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं जहां पर पता देना चाते हुट के यह भी यूरोप मर्किट में हैं अगया है अभी तक कोई confirm नहीं है, कब इसे launch किया जाएगा और कब तक हमें देखने को मिलता है, इंडिया में ये अभी तक confirm नहीं किया गया है, और MI A3 Mobile के हम specification की बात कर लेते हैं, तो यहां पर आपको dual nano shim support देखने को मिलता है, Android 9Pi पर ये out of box, box पर चलता है, इसमें आपको 6.08 inch का HD plus MLA display देखने को मिलता है, और यहां पर आपको एक अलग feature दिया गया है, आपको यहां पर display में fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा, बैक पैनल में नहीं दिया गया है, और आपको यहां पर corner glass 5 का इत्माल किया गया है, इसी screen की protection के लिए, और processor की बात कर लेते हैं, तो यहां पर आप 64GB storage variant, 4GB RAM और 130GB storage variant उतारा गया है, और अब बात कर लेते हैं, camera setup की तो camera की तो phone में पीछे की इसी में आपको तीन camera setup तीखने को मिलते हैं, जो पहला है, वो 48MP का है, जिसका पैकेचर है 1.79 और जो दूसरा 8MP का आपको दूसरा camera दिया गया है, वाइड एंगल लेंज के साथ, और depth sensing के लिए आपको 2MP का camera यहां पर provide गरवाय गया है, और water drop note में selfie के लिए आपको 32MP का camera दिया गया है, और अब इस battery के बात कर लेते हैं, 420MH के आपको यहां पर battery इसमें provide गरवाय गया है, connectivity के बात कर लेते हैं, 4G, LTE, Wi-Fi, Bluetooth, GPS, 3.5mm headphone jack इसमें शामिल है, और USB Type-C इसमे आपको देखने को मिल जाएगा, अब बात कर लेते हैं इसी phone के price की, तो इसका जो price है, MIA3 का 64GB variant की कीमत लगपक 19200 रुपई है, और अगर उसके 188GB variant की बात कर लेते हैं, तो उसकी कीमत है 21500 रुपई, और 24 जुलाई से इसकी बिक्री शुरू है, इंडिया में नहीं है ये तीन ही variant इसके उतारे गई हैं, और ये ही था MIA3 का review, review चल अगर like and share and subscribe जिरूर कीचे, और इस वीडियो में इतना ही मुझे थी जाजर, जय हिंद बनने माता